Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पर्पसेस ऑफ टीपीआर मॉनिटरिंग। तो किस लिए करते हैं हम, ताकि हम अच्छे से बॉडी टेम्परेचर, पल्स और रेस्पिरेशन को डिटरमाइन कर सके, अच्छे से उनको असेस कर सके, इसलिए हम यूज़ करते हैं टीपीआर मॉनिटरिंग को। TPR stands for temperature, pulse and respiration. उसके साथ साथ हम इसको असिस्ट मतलब यूज़ करते हैं डायग्नोस निकालने के लिए, किसी कोई भी पेशेंट है उसका क्या ब्लड वॉल्यूम है, क्या उसकी कार्डियक आउटपुट है, कैसे उसका वस्कुलर सिस्टम जो है वो वर्क कर रहा है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से इवेल्युएट करने के लिए भी हम जो है टीपीआर मॉनिटरिंग का यूज़ करते हैं। उसी के साथ साथ अगर हमें कंपेयर करना होता है कि क्या चेंजेस आ रहे हैं पेशेंट में, क्या, अ, सडन चेंजेस आ रहे हैं, क्या चेंजेस धीरे धीरे आ रहे हैं, तो उन सारी चीज़ों को भी नोट डाउन करने के लिए, उन सारी चीज़ों को भी निकालने के लिए हमें टीपीआर मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़ती है। उसी के साथ साथ अगर कोई इमीडिएट ऐसा मेजर आ रहा है जिसकी वजह से मान लो कि अगर किसी को फीवर हो गया है, ठीक है, तो एकदम से उसका बॉडी टेम्परेचर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो अगर हमें उसको इम्प्ली-, उसको रोकना है, ठीक है, तो उसके लिए उसको रिड्यूस करने के लिए, बॉडी टेम्परेचर को रिड्यूस करने के लिए हमें कुछ ना कुछ मेथड लगाने पड़ेंगे, उसको क्या करना पड़ेगा, प्रिवेंट करना पड़ेगा और ज़्यादा होने से। तो उसके लिए हमें जो भी हम केयर प्लान देंगे, जो भी हम प्लानिंग करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, तो उन सारी चीज़ों को देखने के लिए, उन सारी चीज़ों को डिटरमाइन करने के लिए हम टीपीआर मॉनिटरिंग का यूज़ करते हैं। साथ ही साथ अगर पेशेंट का जो है अब हीट जो कन्वर्जन हो रहा था वो ठीक हो गया है, नॉर्मल हो गया है, तो जो procedure हमने किया था, जो प्लान्स हमने इम्प्लीमेंट किए थे वो अच्छे से हुए हैं नहीं हुए हैं, वो चीज़ इवेल्युएट करने के लिए भी हमें टीपीआर मॉनिटरिंग का यूज़ करना होता है या हमें उसकी ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद आता है preprocedural प्रेपरेशन। टीपीआर को चेक करने से पहले हमें क्या-क्या प्रेपरेशंस करनी पड़ती हैं। तो सबसे पहले ये अलग-अलग आया हुआ है कि नर्स को क्या करना होता है, पेशेंट को क्या करना चाहिए और इन्वायरमेंटली इक्विपमेंट्स क्या यूज़ होता है उनका, तो वो करते हैं। तो नर्स को क्या करना होता है, उसको पेशेंट को सिलेक्ट करना होता है, सिलेक्ट करना और अच्छे से आइडेंटिफाई करना होता है कि जिस पेशेंट को हमें टीपीआर मॉनिटरिंग करनी है क्या ये वही पेशेंट है। उसके बाद जो भी, अ, इम्पोर्टेंस होती है procedure की वो उसको पेशेंट को बता देनी होती है। पेशेंट का क्या रोल होता है, हम पेशेंट को असिस्ट करते हैं कि वो अपनी एक कंफर्टेबल पोजीशन में ले ले। अगर उसको सिटिंग प्रो-, पोजीशन जो है वो उसको दे सकते हैं हम तो वो दे देंगे, लेकिन अगर कोई, अ, प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो बैठ नहीं सकता है, उसकी स्पाइन में प्रॉब्लम है या कोई और दिक्कत है, तो हम फिर उसको सिटिंग पोजीशन नहीं देते हैं। इसलिए कहा गया है कि अगर हम उसको पेशेंट को बोलेंगे कि वो सिटिंग पोजीशन ले ले अगर वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड नहीं है तो। उसके बाद हम उससे पूछेंगे कि क्या उन्होंने कुछ हॉट या कोल्ड कंज्यूम किया था अभी तीस मिनट के अंदर अंदर, यानी कि आधे घंटे, हाफ एन आवर के अंदर अंदर क्या आपने कुछ भी ठंडा या गर्म खाया पिया है, वो चीज़ हम उनसे पूछेंगे। उसके बाद हम जो है उनसे पूछेंगे कि क्या उन्होंने वही इस आधे घंटे में, हाफ एन आवर में या थर्टी मिनट्स में आपने कोई एक्टिविटी परफॉर्म की है, आपने कुछ भी किया है, कोई वर्कआउट किया है, कोई एक्सरसाइज या कुछ भी किया है, वो चीज़ हम उनसे पूछेंगे। और उसी के बाद उनको बता देंगे कि ये किस लिए किया जा रहा है, उनका अच्छे से टेम्परेचर कैसे लिया जाएगा, वो सारी चीज़ें हम उनको बता देंगे और अच्छे से एक असेस्ड एक अच्छे वे में, प्रेफर्ड वे में हम उनका टेम्परेचर ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद इन्वायरमेंट और इक्विपमेंट्स में क्या होएगा, इन्वायरमेंट जो है वो नीट क्लीन और शांत होना चाहिए बिल्कुल। उसके बाद जो भी articles हम यूज़ कर रहे हैं वो बेड साइड मतलब यूज़ करने के लिए हमें जो भी चाहिएंगे, जो भी articles जैसे कि थर्मामीटर वगैरह जो भी होता है वो सारा पेशेंट की बेड साइड होना चाहिए। उसके बाद हम चेक करेंगे कि जितने भी इक्विपमेंट्स हैं क्या वो सारे प्रॉपर फंक्शनिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इक्विपमेंट की जो फंक्शनैलिटी होती है वो हम चेक करेंगे। अब उसके बाद आता है कि क्या-क्या articles रिक्वायर्ड होते हैं जब हम TPR Monitoring करते हैं। तो एक डिजिटल थर्मामीटर चाहिए जिससे हम थर्मामीटर से टेम्परेचर की रीडिंग ले सकें। उसके बाद हमें स्पिरिट स्वैब्स चाहिए ताकि हम अच्छे से जो है क्लीन कर सकें थर्मामीटर को उसको यूज़ करने के बाद। एक कंटेनर लिड चाहिए जिससे हम क्या कर सकते हैं, उसमें स्पिरिट स्वैब जो है रख सकते हैं। स्टेथोस्कोप चाहिए जिससे हम एपिकल जो पल्स होती है वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद हमें किडनी डिश चाहिए जिसमें कि हम अपने जो भी स्वैब होते हैं जो यूज़ कर चुके हैं ऑलरेडी उनको डिस्कार्ड करें। उसके बाद हमें क्या है रिकॉर्डिंग और ग्राफ शीट चाहिए होती है जिसमें हम अपनी फाइंडिंग्स लिख सकते हैं। ब्लैक ब्लू और रेड पेन चाहिए जिससे कि हम वो चीज़ें लिखेंगे, ठीक है। हमें हमेशा पता होता है कि जब भी हम डिटेल रखते हैं तो हमें क्या है ब्लैक ब्लू और रेड पेन से लिखनी होती है। उसके बाद एक वॉच चाहिए जिसके साथ जिसमें सेकंड हैंड जो है वो प्रेजेंट होता है, यानी कि जो हमारी वॉच होती है इसमें हमारे पास क्या होता है मिनट सेकंड और ये तीन जो है वो होते हैं, तो वो प्रेजेंट हो इसलिए ताकि हम अच्छे से पर मिनट की रीडिंग जो है ले सकें। अब articles के बाद बारी आती है procedure की कि क्या procedure होता है TPR Monitoring का, ठीक है। तो procedure में क्या होता है कि हम कैसे मॉनिटर कर सकते हैं टेम्परेचर, पल्स और रेस्पिरेशन को, ये साथ साथ रैशनल के साथ मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सबसे पहले हम इंट्रोड्यूस करेंगे अपने आप को और अपनी जो पेशेंट की डिटेल्स हैं वो उससे पूछेंगे ताकि हम अच्छे से वेरीफाई कर सकें कि हमें जिस पेशेंट को केयर प्रोवाइड करनी थी क्या वो यही पेशेंट है। उसके बाद जो भी procedure था उसको एक ऐसी लैंग्वेज में जो पेशेंट को समझ में आए उसको एक्सप्लेन करेंगे। इससे क्या होगा कि पेशेंट को अगर कोई भी एनजाइटी है, उसको कोई भी अगर आप वो कुछ भी सोच रहा है माइंड में, जिसकी वजह से क्या होता है अगर हम TPR Monitor करने जाएँगे तो वो घबरा सकता है, उसको एनजाइटी हो सकती है, वो सोच सकता है कि क्या करने आगे पता नहीं इस ट्रे में क्या है, तो इसकी वजह से उनका पल्स रेट, उनका रेस्पिरेशन जो है वो बढ़ सकता है। तो उनको ही एनजाइटी रिलीव हो जाए इसलिए हम उनको पहले से ही procedure बता देते हैं। उसके बाद हम हैंड वॉशिंग करते हैं ताकि कोई भी इन्फेक्शन वगैरह जो है वो पेशेंट के पास ना जाए और इन्फेक्शन का जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाए। फिर हम पेशेंट को एक कंफर्टेबल पोजीशन देते हैं अगर वो लेटे हुए हैं तो, या फिर एक सिटिंग पोजीशन जिसमें क्या है एक्सटेंडेड नीज होते हैं, उनके नीज क्या जो है वो एक्सटेंडेड होते हैं। इससे क्या होता है कि बीपी में जो भी अल्ट्रेशन आ सकती हैं क्रॉस लेग करने की वजह से वो कम हो जाती हैं और जो रिजल्ट है वो अच्छा आता है, ठीक है।
उसके बाद हम पेशेंट से पूछेंगे कि क्या उन्होंने जस्ट अभी कुछ खाया पिया था जब भी हम टेम्परेचर ले रहे हैं। अगर थर्टी मिनट्स पहले कुछ भी खाया पिया है तो टेम्परेचर जो है वो ओरली हम नहीं लेते हैं क्योंकि उसमें अल्ट्रेशंस आती हैं, ठीक है। उसके बाद हम थर्मामीटर को, हमने टेम्परेचर अगर ले लिया, हम थर्मामीटर को क्लीन करेंगे स्पिरिट स्वैब से बल्ब टू स्टेम और फिर प्लेस कर देंगे पेशेंट के माउथ में, ठीक है। पहले उसको अच्छे से क्लीन करेंगे बल्ब टू स्टेम और फिर पेशेंट के माउथ में उसको रख देंगे। वो क्लीन इसलिए करेंगे, कहाँ से कहाँ करेंगे और clean from more area to less clean area, ठीक है, ज़्यादा क्लीन एरिया से लेस क्लीन एरिया। उसके बाद थर्मामीटर प्लेस कर दिया हमने अंडर the tongue और उससे क्या होएगा, पेशेंट जो है कॉन्शियस है तो जो एक्सिलरी रूट है वहाँ पे हम उसको करेंगे, उससे असेस करेंगे। इससे क्या होएगा कि जो थर्मामीटर है वो अप्रोप्रिएटली प्रेस प्रेस मतलब अपनी प्लेस पे रहेगा और जो कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस होते हैं वो कम हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आफ्टर प्लेसिंग the thermometer हम पाल्पेट करेंगे रेडियल आर्टरी को एंड काउंट करेंगे एक मिनट तक, ठीक है। इतने में इससे क्या होगा कि हम जब भी देखते हैं ना कि हमें फीवर हो रखा है या हमारी हमें वीकनेस है, हमारी बॉडी को अगर थकावट लग रही है, तो हमेशा हमारी पल्स जो है ना वो चेंज हो जाती हैं। कई बार वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, कई बार कम हो जाती है। तो इसलिए हम जब थर्मामीटर लगा देते हैं उसके बाद हम रेडियल आर्टरी को पाल्पेट करते हैं, जिससे कि हमें जो पल्स की रेटिंग होती है, उनकी जो रीडिंग होती है वो एक्यूरेट पता चल जाती है। उसके बाद थर्मामीटर जो है वो बीप कर जाता है जब हम उसको रिमूव कर देते हैं, जो भी रीडिंग आती है हम वो देख के और फिर क्लीन करते हैं स्टेम टू बल्ब, ठीक है। अब इसको स्टेम टू बल्ब इसलिए करते हैं, जो भी रीडिंग्स आती हैं वो हम फाइंड आउट कर चुके हैं जो हमें चाहिए थी। अब इसको हम less contaminated to more contaminated area जो है इसको क्लीन करते हैं। उसके बाद हमने वापस हम थर्मामीटर को अच्छे से क्लीन करके उसको वापस से उसके कवर में रख देंगे ताकि उसकी कोई भी ब्रेकेज वगैरह जो है वो ना हो। उसके बाद हम जो है असेस करेंगे अपना हैंड पेशेंट की चेस्ट पे रखे और चेस्ट के मूवमेंट्स को फील करते हुए कि कितनी कितनी बार चेस्ट जो है एक मिनट में ऊपर नीचे जा रही है, जिससे हम उनका ब्रीदिंग जो है, रेस्पिरेशन जो है वो हम मेजर कर सकते हैं और पेशेंट को कोई भी एनजाइटी ना हो, उनके कोई भी अल्ट्रेशन ना आए, इस चीज़ का हम अच्छे से ध्यान रखते हैं। उसके बाद हम रेस्पिरेशन असेस करते हैं ताकि हम रेस्पिरेशन का रेट, डेप्थ और रिदम जो है वो मेजर कर सकें, असेस कर सकें, ताकि जो भी फाइंडिंग्स आई हैं वो क्या हो, अप्रोप्रिएट हो और रिजल्ट में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। डॉक्यूमेंट कर देंगे हम सारी फाइंडिंग्स को, टेम्परेचर, पल्स रेट और रेस्पिरेटरी को, रेस्पिरेटरी रेट को, और कन्वे कर देंगे जो भी फाइंडिंग्स हैं वो आगे हेल्थ पर्सनल को, ताकि वो जो रिकॉर्ड में सारी जो रेफरेंसेज हैं वो हो जाएं। उसके बाद हम वॉश करेंगे और रिप्लेस करेंगे जो भी articles हमने यूज़ किए हैं। साथ ही साथ अब ये किस लिए ज़रूरी है, ताकि कोई भी इन्फेक्शन का चांस हो तो वो रिड्यूस हो जाए, वो कम हो जाए।
उसके बाद आता है post procedural रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं टीपीआर मॉनिटरिंग के बाद। नर्स की अगर हम बात करें तो जो भी रिपोर्ट आई होती है मतलब जो भी वैल्यूज़ आई होती है, फाइंडिंग्स आई होती हैं, वो सारी उनको डॉक्यूमेंट करनी होती हैं। पेशेंट को भी सारी फाइंडिंग्स बतानी होती हैं, जो आर्टिकल यूज़ किए थे उनको रिप्लेस करना होता है और हैंड वॉश करने होते हैं। पेशेंट को, पेशेंट की क्या होती है, हमें पेशेंट को असेस करना होता है कि अब वो अपनी कंफर्टेबल पोजीशन ले सकते हैं। इन्वायरमेंट के रिगार्डिंग क्या होता है, पेशेंट का बेड जो साइड होता है हमें उसको अच्छे से, उसका जो लिनन है उसको अच्छे से साफ़ करना होता है, टाइडी रखना होता है और एक काम और क्वाइट इन्वायरमेंट जो है वो पेशेंट को प्रोवाइड करना होता है।